दोस्तों, मेरा नाम है जयचंद खंडेलवाल और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल Jaichand Rajasthani. दोस्तों, आज के वीडियो में हम फिर से colostomy Patient के ऊपर बात करने वाले हैं और colostomy Patient की जो सबसे बड़ी दिक्कत होती है वो है colostomy bag का लीकेज हो जाना। तो इस वीडियो में हम इसी टॉपिक के ऊपर बात करने वाले हैं कि लीकेज को कैसे अवॉइड किया जा सकता है और कैसे कैसे बैग को लगाए और क्या जो प्रिकॉशन करे ताकि लीकेज कम से कम हो और बैग ज़्यादा से ज़्यादा चले। तो ये वीडियो में हम इसी टॉपिक के ऊपर बात करने वाले हैं, तो ये वीडियो को पूरा देखना, अ, सभी colostomy Patient के लिए बहुत ही यूज़फुल वीडियो है, तो इसको पूरा देखना। दोस्तों, सबसे पहले बात करते हैं कि जब भी colostomy bag की बात आती है, वैसे तो colostomy bag हम लगाते हैं तो नॉर्मली चार पाँच दिन जितना भी एवरेज हम चलाना चाहते हैं उतना चल जाता है, पर जब भी लीकेज होता है तो बहुत बड़ी दिक्कत आ जाती है। या तो वो जल्दी वक्त से पहले चेंज करना पड़ता है, या तो हम अगर सोसाइटी में है या कहीं ऐसी जगह पे है तो लीकेज होने की वजह से थोड़ा स्मेल बाहर निकल जाती है, तो इसके वजह से थोड़ा अच्छा फील नहीं होता है और थोड़ा स्टिंक होने लगता है, स्मेल बदबू आने लगती है। तो उस वजह से colostomy Patient को थोड़े सी एम्बेरसिंग फील होने लगती है और उस समय इमरजेंसी की सिचुएशन बन जाती है, तो करे तो करे क्या, क्योंकि बैग आप लीकेज के कंडीशन में आप ज़्यादा देर तक बाहर लोगों के साथ में तो नहीं रह सकते जितना मुझे पता है। तो इसीलिए ऐसे वक्त पे या तो जब भी लीकेज होए ताकि हमें क्या करना चाहिए, तो सबसे पहले दोस्तों अगर आप बाहर जाते हो कभी भी और आप ऑफिस वगैरह में जाते हो और या ऐसा कुछ भी काम करते हो जहाँ पे आपको छः सात घंटे बाहर रहने पड़ते हैं, तो आप कोशिश करें कि आप अपने साथ में हमेशा एक colostomy bag हमेशा एक्स्ट्रा रखें। जी हाँ दोस्तों, एक colostomy bag हमेशा आपके पास एक्स्ट्रा होना चाहिए। और अडेप्ट जो ट्यूब है दोस्तों, ये वाली जो ट्यूब है आप देख सकते हो कि ये वाली ट्यूब हमेशा अपने साथ में रखें, क्योंकि ये अडेप्ट ट्यूब मैं इसको आगे वीडियो में बताऊंगा भी कि इसको यूज़ कैसे किया जाता है। बहुत सारे लोग इसमें बहुत कंफ्यूजन में रहते हैं कि इस बैग को हम स्किन की प्रोटेक्शन के लिए करें या तो बैग चिपकाने के लिए करें, या तो बहुत सारे कुछ लोग ऐसे सोचते हैं कि ये स्किन को रैशेस से बचने के लिए काम आती है, जबकि ऐसा नहीं है। जितना मैंने अपना, अ, इसको यूज़ किया और इसका एक्सपीरियंस किया है कि ये स्किन के रैशेस के लिए नहीं है, ये एक पेस्ट है जिससे कोई भी, अ, बैग हम लगाते तो उसको ज़्यादा देर तक चल पाता है। तो इसको कैसे यूज़ करना है मैं आपको बताऊंगा। तो इसको आप ख़रीद ले अगर आपके पास नहीं है और आप colostomy Patient हो तो इसको आप हमेशा अपने पास रखें अगर बाहर रहते हैं तो। और अगर मान लो अगर आपका घर पे हो और लीकेज हो जाता है तो मोस्टली दोस्तों सिचुएशन ऐसी है कि जब भी लीकेज होगा ना तो ज़्यादा चांसेस ये है कि कोई भी लीकेज होने के बाद में उसको बैग को मोस्टली चेंज करना ही पड़ता है, क्योंकि हम कितना भी उसको प्रोटेक्ट करें, बाद में टेप से लगाए, कुछ भी करे, वो ज़्यादा देर तक चलता नहीं है। तो जो भी जो प्रिकॉशन है और बैग को कैसे लगाना है, वो सब लीकेज के होने से पहले ही हमें स्टेप्स ध्यान में रखने चाहिए, ताकि लीकेज जल्दी बैग का हो ही नहीं। जितना भी दिन वो बैग चलता है एटलीस्ट उसकी वैलिडिटी उतने दिन चले, ताकि कोई भी बैग वेस्ट ना हो जल्दी। क्योंकि बैग आपको भी पता है कि काफ़ी कॉस्टली आते हैं, लगभग दो सौ, तीन सौ, चार सौ, पाँच सौ कितने की भी मतलब डिपेंड करता है कि आप कौन सा बैग यूज़ कर रहे हैं। तो इस वक्त हमें ध्यान रखना चाहिए कि बैग लीकेज हो ही नहीं। तो और लीकेज हो भी जाए तो उसके लिए भी आप इस चीज़ को ध्यान में रखिए। इसको कैसे यूज़ करते हैं मैं आपको बताता हूँ। अब दोस्तों ये colostomy bag को और ये जो अडेप्ट ट्यूब को बेसिकली यूज़ कैसे करना है, हम लोग बहुत सारे कन्फ्यूजन में रहते हैं कि इसको कहाँ पे लगाएं। तो मैं ज़्यादातर जो मैं खुद करता हूँ वो आपको मैं बता सकता हूँ कि पहले तो आप अपने हिसाब से आपका जो colostomy bag है उसको काट ले, फिर उसकी जो ये लेयर होती है, एक चिप होती है, उसको आप निकाल ले, और फिर आपको ये कब लगाना है। बेसिकली अगर आप बैग चेंज करते हो उस वक्त ही आप कोशिश करें कि इसके जो बॉर्डर है यहाँ पे ये एक थोड़ा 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 लगा ले, ताकि इसका बॉर्डर काफ़ी ये इससे स्टिक हो जाए और आपको उसी वक्त आपको अपने स्किन पे लगा लेना है। तो इसके वजह से काफ़ी अच्छा मतलब इसको एक बहुत लॉन्ग लास्टिंग ये ग्लू लग जाएगा, और एटलीस्ट जब तक उसका वैलिडिटी जो भी चार पाँच दिन की है, जब तक ये पूरा तरह से ख़राब नहीं होता तब तक एटलीस्ट बहुत चांसेस है कि आपका लीकेज नहीं होगा। तो बहुत लोग होते हैं कि यहाँ पे लगाते हैं, मैं बोलूँगा कि आप अवॉइड करें कि यहाँ पे लगाने का, ये ये ज़्यादा भी मतलब कोशिश करें, क्योंकि यहाँ पे हमारा कोलोस्टमी होता है तो इधर लगाएंगे तो बहुत चांसेस होता है कि आ, सही नहीं होगा। तो कोशिश करें कि ये जो बॉर्डर है ना इसको वहीं पे लगाए, ताकि उसका जो बॉर्डर से लीकेज ना हो, क्योंकि बॉर्डर से लीकेज होगा तो वो पूरा बैग वेस्ट होगा। बाद में बाद में देखो लीकेज होने के बाद में बहुत कम चांसेस होता है कि इसको प्रोटेक्ट करना। आप मान लो इसको लगा भी देते हो लीकेज होने के बाद में भी, तो एक दिन या डेढ़ दिन या दो दिन ही ज़्यादा से ज़्यादा अगर चला पाओगे तो। इसीलिए कोशिश करें कि ये चीज़ें, ये जो है ये ये बॉर्डर पे ही पहले ही ये चीज़ लगाए। आप जब भी बैग चेंज करते हो ना तो ये एडेप्ट है, इसको ध्यान से याद रखना कि इसको इधर ही उसी वक्त लगाए। तो ये एक चीज़ मैं आपको बताना चाहता था कि लीकेज को हम बेसिकली कैसे रोक सकते हैं। अब दोस्तों ये जो माइक्रोपोर का टेप है ये भी बहुत इम्पॉर्टेंट चीज़ है। इसको भी हमें colostomy bag जब हम लगा लेते हैं उसको भी आ, कैसे अपने बैग को साइड में से कवर करना है वो मैं आपको बताऊंगा। ये एक फुटेज के मदद से बताऊंगा कि ये मैं कैसे अपने बॉडी पे इसको लगाता हूँ, जो बॉर्डर है उसको मैं कैसे कवर करता हूँ। तो ये जो माइक्रोपोर का टेप है आप देख सकते हो कि इसको भी आ, ये नॉर्मल परचेज़ कहीं पे से मिल जाता है, तो ये भी अपने पास गिर गया, तो इसको भी आप अपने पास रखें और ये भी यूज़ कर ले। तो मैं आपको बताता हूँ कि बेसिकली मैं कैसे उसको टेप को अपने बॉडी पे लगा के रखता हूँ और कैसे अपना colostomy bag इसको कवर करके रखता हूँ। और बहुत अच्छे से उसके बाद में एक ग्रिप बन जाती है और चांसेस है कि आपका जितना भी बैग चार पाँच दिन तक चलता है उतना चांसेस है कि वो चलेगा, लीकेज कम से कम होगा अगर आप वैसे तरीके से आप उसको फॉलो करते हो।
तो दोस्तों आप देख सकते हो कि ये बैग है जो मैंने लगाया है, इसके चारों तरफ कैसे टेप लगाई है, आ, इससे आपको ग्रिप मिल जाती है। आप देख सकते हो ऊपर भी मैंने दो टेप लगाए हैं और नीचे के पोर्शन में भी देखो एक टेप लगाई है। तो चारों तरफ से मैंने बॉर्डर को उसको सील करके रखा है। और कोलोप्लास्ट का जो देख सकते हो कितना चारों तरफ से इधर भी आ, जो माइक्रोपोर का टेप है वो मैंने लगाया है। तो इससे काफ़ी अच्छे से एक ग्रिप बन जाती है बैग और अच्छे से इसके वजह से वो लीकेज होने के चांसेस बहुत कम होते हैं। तो आप भी कोशिश करें कि ऐसे ही सराउंड करें।
उम्मीद करता हूँ दोस्तों ये वीडियो देखकर आपको थोड़ा बहुत आइडिया आ गया होगा कि आप अपने colostomy bag का लीकेज कैसे अवॉइड कर सकते हो, क्योंकि बहुत ही एम्बैरेसिंग सिचुएशन होती है जब लीकेज हो जाता है और सबसे ज़्यादा बैग जल्दी ख़राब हो जाता है तो बहुत नुकसान भी होता है क्योंकि काफ़ी कॉस्टली बैग होते हैं। तो इसीलिए ये दो चीज़ को कैसे इस्तेमाल करना है मैंने इस वीडियो में आपको बताया। इसको वैसे ही यूज़ करें क्योंकि मैं इसको काफ़ी तरीके से जो यूज़ करता हूँ उससे काफ़ी हद तक लीकेज बहुत कम से कम होता है। तो आपको अगर ये चीज़ करनी है और आप अगर तक करते नहीं हो तो इसको ट्राई कर सकते हो, अगर क्योंकि अगर आपका बैग लीकेज जल्दी जल्दी होता है तो इस चीज़ को ट्राई करें। और ये वीडियो अगर अच्छा लगा तो इस वीडियो को ज़रूर लाइक करना। कैंसर से रिलेटेड वीडियो और कोलोस्टमी से रिलेटेड वीडियो मेरे चैनल पर बहुत सारे मैंने बनाए हैं, अगर आपने देखे नहीं हैं तो उन सब वीडियोस को देख लो, काफ़ी यूज़फुल वीडियोस है और आपके बहुत काम आने वाले वीडियोस है, तो एक बार नज़र मार लेना। और मेरे चैनल पे ऐसे ही वीडियोस आते रहेंगे कैंसर से रिलेटेड, कोलोस्टमी से रिलेटेड और मेरे जो नॉर्मल लाइफस्टाइल है उससे रिलेटेड बहुत सारे वीडियोस मैं डालते रहता हूँ। अगर आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया Jaichand Rajasthani तो उसको ज़रूर जाके सब्सक्राइब कर ले। तो वीडियो आते रहेंगे, यूज़फुल वीडियोस आते रहेंगे। तो मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक take care and good bye.